टिम इंडिया के स्टार तेजगेंदबास मौहमद शमी और उनकी पत्नी हसीन जहां के लड़ाई किसी सिच्छेपी नहीं है ये कपल 2018 में उस वक्त सुर्खियों में आया जब हसीन जहां ने मौहमद शमी पर फिक्सिंग जसे गंभी रारोप लगाये थे अब दोनों अलग रहते हैं और अपने अपनी जंदगी में मौहमद शमी तो टिम इंडिया के साथ दिखाई देते हैं लेकिन पत्नी हसीन जहां काफी समय से कहीं दिखाई नहीं देती है हलाकि हसीन जहां सोचल मीडिया पर अक्टिव हैं उनके कई वीडियो इंस्टाग्राम पर आते रहते हैं और फैंस उन्हें खूब पसंद करते हैं हसीन जहां का एक वीडियो सोचल मीडिया पर फैंस खूब पसंद कर रहे हैं जिसमें वो टांस कर नहीं है छे अलावा हथी बेदी मशूर गाने काटा लदा और अपने dancing moves दिखा रही है हसीन जहाने खाले रंगे पहनी हुई है और उनका dance भी जबरदर्स थी कई फैंस ने उनके डांस और खुब्सूरती की तारीफ की लेकिन कुछ फैंस ने हसीन जहां को शमी के पास वापस जाने की सलावी दी है पता दें कि साल 2018 में हसीन जहां ने उस वक्त तहलका मचा दिया था जब उन्होंने मौमद शमी पर फिक्सिंग तक का आरोप लगा दिया था हसीन जहां की जांच PCCI को भी करनी पड़ी लेकिन उन्हें क्लीन चिट दे दी गई इसके लावा हसीन जहां ने शमी के भाई पर भी गंबीर आरोप लगाए यही नहीं उन्हें उन्हें शमी पर कई अलग तरीके के आरोप भी लगाए थे हाला कि जांच में कुछ साबित नहीं हो सका बता दें कि शनिवार को शमी ने भी कुलासा किया था कि वो अन्यजी समस्याओं को चलते टने परिशान हो गए थे क्योंके दिमाग में जिन्दगी खत्म करने का ख्याला आया था उन्हें कहा कि उन्हें लगता है कि अगर परिवार साथ नहीं देता तो वो इस समस्य से नहीं निकल पाते शमे ने बताया कि साल 2015 में चोट के बाद वो डेड़ साल तक परिशान रहे और मांसिक रूप से स्वस्त नहीं थे हाला कि इस मुश्किल घड़ी में उनके परिवार ने उनका साथ दिया था A&P Newsroom के रेपोर्ट